नमस्कार दोस्तों, मैं Sonam Jain और आप सभी देख रहे हैं S J Sonam S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है बांझ देवरानी। यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई यह कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसी से मिलेंगी आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जब आप करते हैं वीडियो को लाइक तो मुझे मिलती है नई नई kahaniyan लिखने के लिए प्रेरणा। और हाँ, कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे ये कहानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। अरे खुशी, जरा सुनना, अंजलि ने अपनी देवरानी से कहा। हाँ दीदी बोलिए, अंजलि कहती, वह मुझे आज अपनी सहेली के यहाँ जाना है, तो क्या तू गुड़िया को देख लेगी? अरे दीदी, यह भी कोई कहने वाली बात है, आप बेझिझक होकर जाइए, मैं गुड़िया को देख लूँगी। Thank you खुशी, कहते हुए अंजलि अपनी सहेली के घर चली जाती और खुशी अपनी जेठानी की बेटी गुड़िया का ख्याल रखती। जब अंजलि अपनी सहेली के घर जाती तब उसकी सहेलियाँ उससे पूछती, तेरी बेटी कहाँ है, उसे भी साथ में लेकर आती। तब अंजलि कहती, अरे वह परेशान करती, इसलिए अकेले ही आ गई, फिर उसकी देखभाल कौन कर रहा है? अंजलि की सहेली ने पूछा। अंजलि कहती, मेरी देवरानी खुशी है ना, वह उसे देख लेगी, और वैसे भी गुड़िया मुझसे ज़्यादा समय उसके ही पास तो रहती है, और मेरी देवरानी की तो बच्चों के साथ अच्छी दोस्ती हो जाती है और बच्चों के साथ ऐसे बच्चे बन जाती है जैसे समझ में ही नहीं आता आखिर बच्चा है ही कौन। यही सुन सब हंसने लगते। तभी अंजलि की एक सहेली नीता पूछती, अच्छा तूने बताया नहीं कि तेरी देवरानी के यहाँ क्या है, लड़का या लड़की? और वैसे भी गुड़िया को तो वहाँ ज़्यादा अच्छा लगेगा ना जहाँ बच्चे होंगे। तेरी और तेरी देवरानी के बच्चे मिलकर बहुत ऊधम करते होंगे घर पर तो। तब अंजलि दुखी होकर कहती, बस यही तो एक दुख है कि मेरी देवरानी के यहाँ अभी तक कोई बच्चा नहीं है। खुद बच्चों से कितना प्यार करती है, लेकिन एक बच्चे के लिए भी तरस रही है। लेकिन कुछ नहीं, मुझे विश्वास है बहुत जल्द वह भी माँ बनेगी। हम सब बहुत कोशिश कर रहे हैं, एक से एक डॉक्टर को भी दिखा रहे हैं। तभी काचन ने कहा, अभी तक तेरी देवरानी माँ नहीं बनी, शादी को चार से पाँच साल हो गए होंगे, अब इतने वर्ष में माँ नहीं बनी तो आगे कैसे बनेगी? तेरी देवरानी तो बांझ बनकर रह गई। तभी अंजलि गुस्से में कहती, काजल तू ना मुझसे बात तक मत किया कर, जब भी बोलती है तो गलत ही बोलती है। क्या हुआ यदि मेरी देवरानी शादी के पाँच वर्ष में माँ नहीं बन सकी तो मेरी भी शादी को दो वर्ष से ज़्यादा हो गए थे, तब मैं माँ बनी थी ना, तो वह भी बन जाएगी। और जब मैं माँ नहीं बनी थी तब भी तो तू यही बातें करती थी ना कि मैं कभी माँ नहीं बन सकती।
तू किस्मत वाली है कि तेरी शादी के जर ही बाद तेरा बेटा गर्भ में आ गया, तुम माँ बन गई। लेकिन इसका मतलब यही नहीं जो नहीं बने तू उनको बांझ कहे। यदि तू अच्छा नहीं बोल सकती ना तो अपना मुंह भी मत खोला कर। कहते हुए गुस्से में अंजलि वहां से जाने लगती। तभी अंजलि की सहेली उसे रोकते हुए कहती, अरे बाबा बस करो, अब तुम दोनों क्यों छोटी छोटी बातों पर लड़ रही हो? और अंजलि तू भी क्या काजल की बातें सुन रही है, इसकी तो आदत हो गई है। और वैसे भी हम सब इतने दिनों बाद मिल रहे हैं तो इन सब बातों को ना करते हुए कुछ इंजॉयमेंट करते हैं ना, एक काम करते हैं, एक गेम खेलते हैं। कहते हुए अंजलि की सहेली नीता ने बात को परता। अंजलि अपना गुस्सा ठंडा करती और अपनी सहेलियों के साथ गेम खेलने लगती। थोड़ी देर में जब अंजलि घर आती तो देखती कि उसकी बेटी गुड़िया के पैर में मोच आ गई है। यह देख अंजलि खुशी से पूछती, इसे क्या हुआ? जब गई थी तब तो ठीक थी, पैर में मोच कैसे आ गई? तब खुशी कहती, वो दीदी हम खेल रहे थे और गुड़िया का पैर फिसल गया जिससे इसके पैर में मोच आ गई। कहते हुए खुशी रोने लगती। तब अंजलि कहती, तुम क्यों रो रही हो? यह तो है ही शैतान, क्या मैं इसे नहीं जानती? हर दिन ऊधम करती रहती है। अब ऊधम करेगी तो लगेगी ना, कहीं एक जगह शांति से बैठती कहाँ है? जब मैं इसे डांटती हूँ ना तब जाकर यह शांत होकर बैठती है। इसलिए मैं तुमसे कहती हूँ हमेशा प्यार मत किया करो, थोड़ी डांट फटकार भी रखाया करो। अब दर्द हो रहा है ना? अंजलि ने अपनी बेटी गुड़िया से पूछा। तब गुड़िया कहती, यह तो छोटी सी चोट है, डॉक्टर अंकल कह रहे थे कि एक दिन में मैं ठीक हो जाऊंगी। अच्छा, अंजलि ने कहा। यह सुन दोनों ही हंसने लगते। दूसरे दिन अंजलि की सहेली काजल उसके घर आती और कहती, लगता है कर तुम गलती से मेरा पर्स लेकर आ गई, यह है तुम्हारा पर्स, मेरा और तुम्हारा पर्स एक सा है ना? तब अंजलि कहती, भाई मैंने पर्स देखा ही नहीं, शायद मैं गलती से लेकर आ गई, अभी मैं पर्स लेकर आती हूँ, तुम बैठो। कहते हुए अंजलि अपने कमरे में जाती और पर्स लेकर काजल को दे देती। तब काजल कहती, वैसे तुम्हारी बेटी नहीं दिख रही है, तुम तो कहती हो वह बहुत ऊधम करती है, लेकिन आज तो कोई आवाज़ नहीं आ रही है। तब अंजलि ने कहा, वह उसके पैर में मोच आ गई है ना, इसलिए कमरे में सो रही है। मोच कैसे आ गई? काजल ने पूछा। कर तक तो बिल्कुल ठीक थी, तुमने कुछ बताया नहीं था इस बारे में। तब अंजलि कहती है, जब मैं तुम सबसे कर मिली तब तो उसे कुछ नहीं हुआ था, लेकिन जब घर आई तो देखा पैर में मोच है। तब काजल कहती, इसलिए मैं अपने बेटे को हर वक्त अपने पास ही रखती हूँ, किसी के भरोसे नहीं छोड़ती। अब अपना बच्चा तो अपना ही होता है, गैर उसकी क्या देखभाल करेंगे। तब अंजलि ने कहा, काजल तुम फिर से फालतू की बातें करने लगी। तब काजल कहती, तुझे मेरी बात बुरी जरूर लगेगी, लेकिन सच यही है कि एक माँ ही अपने बच्चे का ख्याल अच्छे से रख सकती है और तू तो अपनी बेटी को उसके हवाले कर गई जो खुद कभी माँ नहीं बनी। बांझ औरत क्या अपने बच्चे की देखभाल करेगी? और वैसे भी लोग कहते हैं बांझ औरतों से अपने बच्चे को बचाकर ही रखना चाहिए। तब अंजलि गुस्से में कहती, काचर तू मेरे घर पर आई है और घर पर आए हुए अतिथि का अपमान करना मेरे संस्कार नहीं है, इसलिए मैं तुझसे कुछ भी गलत नहीं कहना चाहती, पर मेरी देवरानी के खिलाफ अब तूने एक और शब्द कहा तो मैं मजबूर हो जाऊंगी। तब काचर ने कहा, सच तो सच होता है, चाहे उसे स्वीकार करो या ना करो। कहते हुए काचर वहाँ से चली जाती और खुशी जो काचर के लिए चाय नाश्ता लेकर आई थी वह यह सब बातें सुन लेती और तेरे टेबल पर रखकर वहाँ से रोते हुए चली जाती। तभी अंजलि खुशी के कमरे में जाकर कहती, तू भी ना उस काचर की बातें सुनने लगी, वह तो कुछ भी बोलती है, हर वक्त उसके दिमाग में तो सिर्फ एक ही बात घूमती रहती है कि कोई इंसान अच्छा नहीं होता, हर वक्त उल्टी सीधी बातें करती रहती है, हम शहरियाँ तो उसकी सुनते भी नहीं हैं, तो तू क्यों सुन रही है? तब खुशी ने रोते हुए कहा, दीदी सच में मैंने कभी भी गुड़िया के बारे में कुछ गलत नहीं सोचा और उसके पैर चोट आई तो मुझे भी दर्द हुआ। जानती हूँ, अंजलि ने खुशी के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, क्या मुझे नहीं पता मेरी देवरानी गुड़िया से कितना प्यार करती है? और खबरदार आज के बाद ऐसे लोगों की बात सुनकर रोई तो, वरना मेरा गुस्सा बहुत बेकार है, तू अच्छे से जानती है। चल अब चुप हो जा और ऐसे लोगों की बात एक कान से सुनकर दूसरे नहीं उसी कान से निकाल देने में ही भलाई होती है, समझ गई? खुशी ने एक धीमी मुस्कान में सिर हिलाया। तभी वहाँ गुड़िया आकर कहती, चाची चलो ना खेलें। तभी अंजलि ने कहा, ठीक हुई नहीं कि तेरी शैतानी फिर से शुरू, पैर की चोट अभी भी ठीक नहीं हुई, जो भी खेलना है शांति से बैठ कर खेलना, ठीक है? ठीक है, गुड़िया कहती। इसी तरह हंसी खुशी दिन निकल रहे थे। ऐसा नहीं था कि सिर्फ काचर ही अंजलि से कहती हो कि तुम्हारी देवरानी बांझ है, उसे अपने बच्चे के साथ खेलने मत दिया करो, बल्कि कुछ लोग तो यहाँ तक कहते थे कि तुम्हारी देवरानी तुमसे जरती है, कहीं वह तुम्हारी बेटी गुड़िया को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। पर अंजलि किसी की भी बात नहीं सुनती, क्योंकि वह जानती थी कि यह सब लोग हम देवरानी और जेठानी का प्यार नहीं देख पा रहे हैं, इसलिए भूत तानने की कोशिश कर रहे हैं। अंजलि समझदार थी, इसलिए किसी की भी बात पर ध्यान नहीं देती। इसी तरह दिन निकले और महीने भी निकलते जा रहे थे। फिर एक दिन अचानक से खुशी की तबीयत खराब होने लगी, उसे चक्कर से आ रहे थे और साथ में उल्टियाँ भी हो रही थी। अंजलि घबरा जाती और अपनी देवरानी खुशी को डॉक्टर के पास लेकर जाती। तब डॉक्टर बताते, यह तो आप सभी के लिए खुशी की बात है, खुशी माँ बनने वाली है। यह सुन अंजलि और खुशी दोनों ही बहुत खुश होते। अंजलि खुशी से कहती, मैंने कहा था ना ऊपर वाला हमारी जरूर सुनता है, मुझे विश्वास था कि तुम माँ जरूर बनोगी। चलो अब यह खुशखबरी चलकर घर में सभी को सुनाते हैं, सब बहुत खुश होंगे। हाँ दीदी, खुशी ने कहा।
गुड़िया उछल कर कहती, अब मेरे साथ खेलने वाला मेरा छोटा भाई बहन आएगा। एक खबर सुनकर घर का हर एक सदस्य खुश था। खुशी का पति निखिल, दादा दादी, अंजलि और उसके पति भी बहुत खुश थे। बहुत दिनों बाद घर में खुशियों का माहौल रहा था। अंजलि ने कहा, यूं ही फीका नहीं जाने दूंगी, मैं अभी सभी के लिए खीर बनाती हूँ। और अब अंजलि खुशी से कहती, अब तुम्हें अपना पहले से ज़्यादा ध्यान रखना होगा, समझ गई? और गुड़िया अब चाची को ज़्यादा परेशान मत करना। ठीक है मम्मी, गुड़िया ने कहा। अंजलि यह खुशखबरी अपने सभी रिश्तेदारों और परिचितों को बताती और ख़ासकर यह खुशखबरी बताने के लिए वही काचर के घर जाती। काचर अंजलि को देखते हुए कहती, तू? अंजलि ने कहा, अब तेरी दोस्त हूँ तो घर पर तो आ ही सकती हूँ ना, वैसे अंदर नहीं बुलाएगी? अंजलि कहती, हाँ, काचर ने कहा। अंजलि अंदर काचर के कमरे में जाती तो वह देखती कि उसके बेटे को बुखार है। यह देख अंजलि कहती, तेरे बेटे को तो बुखार है, क्या तूने अपने बेटे का ध्यान अच्छे से नहीं रखा या किसी और के भरोसे अपने बेटे को छोड़कर चली गई थी? तब काचर कहती, मैं अपने बेटे का ध्यान अच्छे से रखना जानती हूँ और तू तो जानती है मौसम चेंज हो रहा है और ऐसे में बच्चे बीमार पड़ते हैं और इसने तो आइसक्रीम भी ज़्यादा खा ली तो थोड़ा बुखार है, वैसे भी डॉक्टर ने कहा है शाम तक ठीक हो जाएगा, घबराने की कोई बात नहीं। तब अंजलि कहती, ऐसे ही जब बच्चे खेलते हैं तो उन्हें भी चोट लग जाती है, अब वह चाहे अपनी माँ के साथ खेलें या अपनी चाची के साथ। जब मेरी बेटी को चोट लगी थी तो तूने क्या कहा था, इसलिए मैं अपने बेटे को किसी और के पास छोड़कर नहीं जाती। अपने बच्चे का ख्याल तो एक माँ ही अच्छे से रख सकती है, तो तूने क्यों नहीं रखा अपने बेटे का ध्यान अच्छे से? और क्या कहा था तूने, मेरी देवरानी वांछ है तो अपनी बेटी को उसके पास मत छोड़कर जाया कर, किसी पर आरोप लगाने के पहले सोच लेना चाहिए, हम बोल क्या रहे हैं, समझ गई? यह सुनकर काचर अपना चेहरा झुका रही थी। तब अंजलि कहती, मैं तो बस तुझे यह बताना चाहती हूँ कि किसी के बारे में बिना सोचे समझे कुछ नहीं बोलना चाहिए। हमारी बात से किसी का दिल दुखे तो ऐसी बातें करने का क्या फ़ायदा। अपने बेटे का ख्याल रख, काचर के बेटे के सिर पर हाथ फेरते हुए कहती। अंजलि कहती, बहुत जल्द ठीक हो जाएगा, घबराना मत। और मैं तो बस यही बताने के लिए आई थी कि मेरी देवरानी माँ बनने वाली है। कहते हुए अंजलि वहाँ से चली जाती और काचर मन में सोचती है, बहुत प्यार है ना तुम देवरानी और जेठानी में, आज तूने मेरा जो यहाँ पर आकर अपमान किया है ना, उसका बदला तो मैं तुझसे जरूर लूँगी। तुम्हारी देवरानी और जेठानी की जोड़ी में यदि दरार नहीं डाली तो मेरा नाम भी काचर नहीं। बहुत खुशी हो रही है ना कि तेरी देवरानी माँ बनने वाली है, लेकिन जिस दिन वह माँ बनेगी उस दिन सबसे ज़्यादा दुख तू ही करेगी। बातें करती हूँ मैं तुझसे। अब काचर ऐसा क्या करेगी कि अंजलि और खुशी के रिश्ते में दरार आ जाएगी? क्या जब खुशी माँ बनेगी तो अंजलि को दुख होगा? आखिर क्या करने वाली है काचर? जानना चाहते हैं तो कहानी का अगला और आखिरी भाग जरूर देखें, जिसके लिए कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि जब भी मैं लेकर आऊँ कहानी का नया भाग तो आप सभी को पता चल सके।
यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई ये कहानी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कहानी को अपनों के साथ शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.